रूस ने यूक्रेन पर हमला बोल दिया और दुनिया के सभी बड़े देश देखते रहे। ताज़ा खबर यह है कि जंग के दूसरे दिन शुक्रवार की सुबह से रूसी हमले तेज हो गए हैं। रूस की सेना यूक्रेन की राजधानी कवी से महज 10 किलोमीटर दूर है। वहीं रूसी सेना ने यूक्रेन से सबसे बड़े परमाणु प्लांट चेरनोबिल पर भी कब्जा कर लिया है। रूस ने कहा है कि वो केवल सैन्य ठिकानों को निशाना बना रहे हैं, लेकिन सच्चाई ये है कि अब तक एक नागरिक मारे गए हैं। इस हमले ने दुनिया भर में दहशत फैला दी है। दूसरे विश्व युद्ध के बाद यूरोप में किसी देश ने अन्य देश पर इतना बड़ा हमला किया है। तो वहीं इस मामले पर देश भर के नेताओं, अभिनेताओं की रूस के विरोध में लगातार प्रतिक्रियाएँ आ रही हैं। साथ ही हाल ही में कांग्रेस के स्टार प्रचारक Imran pratapgarhi ने भी शॉर्ट एंड क्रिस्प अंदाज में अपनी बात रखी है। वो लिखते हैं, बारूद के ढेर पे बैठी हुई दुनिया शोलों से हिफाजत का हुनर पूछ रही है। तो दोस्तों, अब देखना यह है कि रूस थमने का नाम कब लेता है। इस पूरे मामले पर आगे कोई भी अपडेट होगी तो हम आप तक सबसे पहले पहुंचाएँगे, इसलिए हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।